हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ चटपटी, हेल्दी और एकदम टेस्टी kala chana chaat की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और इसे केवल आप 10 मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही कम सामग्री में ये बन करके तैयार होने वाली है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कप लाल चना ले लिया था, जिसको पूरी रात भींगने के लिए अच्छी तरह से छोड़ दिया था। ये बहुत ही अच्छी तरह से भींग चुकी है। अगर आपको ये नाश्ता शाम में बनाना हो तो आप इसको सुबह में भी भींगने के लिए डाल सकते हैं, उससे भी अच्छी तरह से भींग जाएगी। चना को भींगने के बाद हमने इसे एक कुकर में रख दिया है। साथ में हमने छोटे साइज के चार पांच आलूओं को भी धो करके अच्छे से कुकर में ही रख दिया है। चने के ऊपर तक हमने पानी डाला है। अब इसे दो तीन सीटी लगा लेंगे। दो तीन सीटी आ चुकी है कुकर में। हमने गैस को बंद कर लिया है और इसका स्टीम भी निकल चुका है। अब चना को हम निकाल करके इस तरह से चेक कर लेंगे। चना अच्छी तरह से गल चुकी है और आप देख सकते हैं इसे मैंने एक जाली वाले बर्तन में निकाल लिया है। आलू भी अच्छी तरह से उबल चुका है। आलू और चना को साइड रख लेते हैं और यहाँ पे हमने थोड़ी सी इमली को पानी में पहले ही फूलने के लिए रख लिया था। ये अच्छी तरह से फूल चुकी है। इस तरह से हाथों से मसल करके इसका बीज अलग कर देंगे और इसके गुदे को हम एक छन्नी की सहायता से छान लेंगे और इसका जूस अलग कर लेंगे। अब इसका जूस अलग कर लेने के बाद इसको साइड रख लेते हैं। देखिए हमारे इमली का जूस निकल चुका है। अब यहाँ पर हम कुछ सब्जियाँ लेंगे जिसको हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पर एक टमाटर ले लिया है, एक प्याज ले लिया, दो हरी मिर्च ले लिया है और एक खीरा ले लिया है। सारी चीज़ों को हमने कट कर लिया है और साथ में हमने थोड़ा सा हरा धनिया भी ले लिया था, उसको भी कट कर लिया और आलू को भी हमने छोटे छोटे पीसेज में कट कर लिया है। अब सारी चीज़ों को काट लेने के बाद हम इन्हें साइड रख लेते हैं और हमने जो चना को यहाँ पर उबाल करके रखा था एक छन्नी में, उसे एक बाउल में ले लिया है। अब बाउल में ले लेने के बाद इसमें हम नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। तो सबसे पहले यहाँ पर सफ़ेद नमक ऐड करेंगे, फिर उसके बाद काला नमक ऐड कर लेंगे। काला नमक डाल लेने से चना का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अभी आपको नमक थोड़ा ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन नमक ज़्यादा नहीं है क्योंकि इसमें हम सब्जियां वगैरह भी ऐड करने वाले हैं। साथ में आमचूर पाउडर ऐड कर लेंगे एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर ऐड करेंगे, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। साथ में स्वाद के अनुसार लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर लेंगे। मैंने यहाँ पे बहुत ही कम मात्रा में लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप लाल मिर्च की क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। अब इन सब मसाले को ऐड कर लेने के बाद इसमें एक छोटी चम्मच हम सरसों का तेल ऐड करेंगे। तेल डालना इसमें बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इस तरह से जब हम थोड़ा सा कच्चा सरसों का तेल डालते हैं तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब तेल ऐड कर लिया है। अब इसमें हम कटे हुए आलू डालेंगे, कटे हुए खीरा को डाल लेंगे।
कटा हुआ टमाटर डालेंगे, प्याज डालेंगे और सारी चीज़ों को मैंने एकदम बारीक बारीक ही कट किया है। टमाटर के बीज को मैंने पहले ही निकाल लिया था, सिर्फ ऊपर वाले पार्ट को ही मैंने कट किया है। अब यहाँ पर हरी मिर्च को जो मैंने काट करके रखा था उसे भी डाल लेते हैं। हरी मिर्च को भी आप अपने पसंद के अनुसार ही यहाँ पर ऐड कीजिएगा। बच्चों के लिए बना रहे हों तो हरी मिर्च नहीं भी ऐड कर सकते हैं, या फिर ऐड करें तो बहुत कम मात्रा में ऐड करें। साथ में कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे इमली का पल्प। तो यहाँ मैं दो चम्मच जितना इमली का पल्प इसमें ऐड कर लूँगी, इससे ज़्यादा इसमें नहीं ऐड करूँगी। अगर आपको और भी ज़्यादा खट्टापन पसंद हो इस चाट में तो और भी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और इस चाट में मैं नींबू का जूस नहीं ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पर इमली के पल्प की जगह नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हैं। ये हमारी एकदम चटपटी और टेस्टी जो है काला चना की चाट बन करके तैयार हो चुकी है। बहुत कम समय में इसे मैंने तैयार किया है। अब इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे, बस इसे मिक्स कर लेंगे। इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि चने और आलू वगैरह जितनी भी सब्जियां हमने इसमें ऐड की है उसके ऊपर नमक और मसाले की कोटिंग अच्छी तरह से हो जाए। देख सकते हैं ये काले चना का चाट हमारा बन करके तैयार हो चुका है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाला है। इसको आप डाइट में भी खा सकते हैं। अगर आप डाइट पर हों और इस चाट को बना रहे हों तो उसमें आलू नहीं ऐड कीजिएगा, बिना आलू के ही आप इसे बनाइएगा, वो भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब मैं इसे एक बाउल में सर्व कर लेती हूँ। अगर आप बिल्कुल मार्केट जैसा सर्व करना चाहते हैं तो इसे आप पेपर वाली प्लेट में या दोने में भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसको एक बाउल में सर्व कर लिया है। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा कटा हुआ टमाटर और थोड़ा सा हरा धनिया डाल लेंगे, जिसे देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे। और साइड में छोटा सा कटा हुआ टुकड़ा नींबू का डाल लेते हैं। अगर और भी ज़्यादा किसी को चटपटा खाना होगा तो वो इसमें नींबू डाल करके खा सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर मैंने सेब वाली भुजिया नहीं डाली है, बट खाते समय मैंने इसमें थोड़ा सा सेब वाली भुजिया डाल करके खाया था तो खाने में और भी ज़्यादा ये टेस्टी लगा था। तो अगर आपके पास सेब वाली भुजिया हो तो उसे डाल करके ज़रूर से खा करके देखिएगा, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फ्रेंड्स, ये हमारी हेल्दी चटपटी चना चाट बन करके तैयार हो चुकी है, जो खाने में बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। फ्रेंड्स, आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह की नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, thanks for watching.